नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग नौ की English Reader से चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है I am going to dance again. जी, जिसका नाम है बच्चों I am going to dance again, अर्थात मैं फिर से नृत्य करूँगी, मैं फिर से नृत्य करूँगी। नजमुल हसन की रचना है। आइए जानते हैं कि कौन यह बात, आ, कह रहा है या कह रही है कि मैं फिर से नृत्य करूँगी, क्यों कह रही हैं, आइए जानते हैं। बच्चों, थोड़ा सा जो ये इंट्रोडक्शन है ना, ये थोड़ा सा क्लियर नहीं है, लेकिन नीचे का टेक्स्ट बिल्कुल क्लियर है। तो आइए शुरू करते हैं। Life is not a smooth journey. बच्चों, जीवन कोई सुगम यात्रा नहीं है, जीवन कोई सहज यात्रा नहीं है, जीवन कोई आसान यात्रा नहीं है। टर्बुलेंस, बच्चों टर्बुलेंस का मतलब अशांति, अप्स एंड डाउन्स उतार चढ़ाव। Turbulence, ups and downs are order of the day. अशांति, उतार चढ़ाव, उथल पुथल आर पार्ट ऑफ लाइफ, ये जीवन के अभिन्न क्या हैं, हिस्से हैं। The winner in the game of life, यानी जीवन के खेल का विजेता। The winner in the game of life, जीवन के खेल का विजेता इज वन, वह है, हु ओवरकम्स एडवर्सिटीज। बच्चों एडवर्सिटीज़ का मतलब होता है कठिनाई, समस्या, मुसीबत, विपत्ति, और ओवरकम का मतलब होता है काबू पाना, विजय पाना। एंड इज अनडिटर्ड, और जो विचलित नहीं होता है, बाय एनी चैलेंज, किसी भी चुनौती से। मतलब the winner in the game of life, जीवन के खेल में विजेता वह है जो विपरीत परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करता है और किसी भी चुनौती से विचलित नहीं होता है। Just as the crushing of a rose, जिस प्रकार से, क्रश का मतलब होता है बच्चों कुचलना, मसलना। Just as the crush of a rose brings out its sweet fragrance, बच्चों फ्रेगरेंस का मतलब होता है सुगंध या महक। जिस प्रकार से गुलाब को कुचलने से, मसलने से मीठी सुगंध निकलती है, so the difficulties of life release the sweetness within us. ठीक उसी प्रकार से, ठीक उसी प्रकार से डिफ़िकल्टीज ऑफ लाइफ, जीवन की कठिनाइयाँ, रिलीज द स्वीटनेस यानी मिठास को निकालती हैं विदिन अस, उसी प्रकार से जीवन की कठिनाइयाँ हमारे भीतर की मिठास को बाहर निकालती हैं। मेनी अ टाइम, कई बार, एडवर्सिटीज़ मतलब मुसीबतें, विपत्तियाँ, सैटर चकनाचूर कर देती हैं आवर ड्रीम, हमारे सपने को। कई बार विपत्तियाँ हमारे सपने को चकनाचूर कर देती है। It is only a person of a strong will, a strong will का मतलब होता है मजबूत इच्छा शक्ति वाला। It is only a person of a strong will, केवल एक मजबूत इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति, Who despite his weakness and shortcomings, बच्चों डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, वीकनेस मतलब कमजोरी और शॉर्टकमिंग्स का मतलब होता है खामियां, राइजेज अबव ऊपर उठता है, द सॉरो ऑफ लाइफ जीवन के तकलीफों से, find more meaning to his life और अपने जीवन के नए अर्थों को प्राप्त करता है। कहने का मतलब है कि केवल दृढ़ इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति ही अपनी कमजोरियों और कमियों के बावजूद जीवन के दुखों से ऊपर उठकर अपने जीवन के और अधिक मीनिंग को और अधिक अर्थ को प्राप्त करता है। हियर इज ए स्टोरी, यहाँ पे एक कहानी है ऑफ वन सच डांसर, यहाँ एक ऐसी ही नर्तकी की कहानी है, यहाँ एक ऐसी ही नृत्यांगना की कहानी है, who met with an accident, बच्चों जिनका दुर्घटना हुआ था, जो एक दुर्घटना का शिकार हुई थी, बट थ्रू सीयर डेडिकेशन, लेकिन डेडिकेशन के बल पे, डिवोशन, लेकिन डिवोशन के बल पे, कमिटमेंट वचनबद्धता, टू अ डांस, लेकिन अपने नृत्य के प्रति अपनी वचनबद्धता, अपनी समर्पण और अपनी भक्ति के बल पर she could make it back to the stage again, वह फिर से मंच पर आती हैं और नृत्य करके दिखाती हैं। इस पूरी पंक्ति का अर्थ हुआ कि यहाँ एक ऐसी नर्तकी की कहानी है जो दुर्घटना का शिकार हो गई, लेकिन अपनी समर्पण, भक्ति और नृत्य के प्रति अपनी वचनबद्धता के कारण फिर से मंच पर वापस आ पाती हैं। डॉक्टर सेड, डॉक्टरों ने कहा, Sonal would never dance again, डॉक्टरों ने कहा था कि सोनल अब फिर से कभी नृत्य नहीं कर पाएंगी। She had met with a serious accident, she had met with a serious accident, एक गंभीर दुर्घटना में वह घायल हो गई थी, and lost her her legs, और उनके बच्चों पैर चले गए थे। But Sonal Mansingh refuse to believe the doctors, लेकिन सोनल मान सिंह ने रिफ्यूज़ कर दिया, डॉक्टर की बात पे भरोसा करने से इनकार कर दिया। She believed in her potentialities, she believed in her potentialities, बच्चों सोनल मान सिंह को अपनी पोटेंशियलिटीज़ पे, अपनी क्षमताओं पे भरोसा था। एंड, और आगे क्या होता है खुद पढ़िए। इसका नाम है I am going to dance again. बच्चों अप्रैल ट्वेंटी नाइनटीन सेवेंटी फाइव, बीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर की बात है। बॉम्बेज रंग भवन वाज फुल, बॉम्बे का रंग भवन खचाखच भरा था। द ऑडियंस वेटिंग इम्पेशेंटली, और ऑडियंस दर्शक वेटिंग इंतजार कर रहे थे, इम्पेशेंटली मतलब अधीरतापूर्वक, लोग अधीरतापूर्वक कलाकार का इंतजार कर रहे थे। बीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर की बात है, बॉम्बे का रंग भवन खचाखच भरा था। इन द ग्रीन रूम, बच्चों ग्रीन रूम उस रूम को बोलते हैं जहाँ, आ, जहाँ पे एक्टर्स परफॉर्मेंस के पहले अपने आप को प्रिपेयर करते हैं। In the green room, green room में सोनल मान सोनल मान सिंह एंक्ससली यानी चिंतापूर्वक लुक्ड इनटू the mirror, शीशे में देखती हैं, and saw beads of perspiration shining on her face. और बिट्स ऑफ परस्पिरेशन का मतलब होता है पसीना की बूंदें। ये बच्चों उत्सुकतापूर्वक आईने में देखी और अपने चेहरे पे पसीने की चमकती हुई बूंदों को इन्होंने देखा। Her hands and feet were cold, इनके हाथ और पैर ठंडे पड़ गए थे, सुन्न पड़ गए थे। किनके? सोनल मान सिंह के। She had felt like this once before. Once before मतलब पूर्व में भी एक बार। बच्चों ऐसे ही एंक्सस, ऐसे ही एक बार पूर्व में भी सोनल मान सिंह महसूस कर चुकी थी। On her maiden performance in Bangalore, Bangalore में जब ये मेडन परफॉर्मेंस के लिए, मेडन परफॉर्मेंस किसी कलाकार का पहला पब्लिक परफॉर्मेंस होता है। बच्चों जब ये पहली बार मंच पे परफॉर्म करने के लिए बेंगलोर में आई थी ना, तो ऐसा ही महसूस की थी जैसा आज 20 अप्रैल 1975 को महसूस कर रही हैं। But that was 14 years ago, लेकिन वह 14 साल पहले की बात थी। बेंगलोर में इन्होंने जो डेब्यू किया था ना, वह 14 साल पहले की बात थी। और उस दिन जो नर्वसनेस थी वही नर्वसनेस आज 14 वर्ष बाद 20 अप्रैल 1975 को भी हो रही थी। सिंस then, तब से, she had danced in India and abroad. India मतलब भारत और अब्रोड का मतलब होता है विदेश। यानी बच्चों बेंगलोर में इन्होंने मेडल परफॉर्मेंस दिया था और यह 14 वर्ष पहले की बात है। सिंस then, तब से, शी हैड डांस, तब से ये भारत ही नहीं विदेशों में भी नृत्य प्रदर्शन कर चुकी थी। She had been praised by everyone, हर किसी ने इनके नृत्य की तारीफ की थी। टुडे मतलब आज, however Sonal was making a new start, आज कुछ भी कहिए सोनल अपने जीवन की एक नई शुरुआत कर रही थी। This was the first time she would dance in public. आज मुंबई में बच्चों ये पहली बार she would dance in public, जनता के सामने अपने नृत्य को पेश करने वाली थी। आफ्टर एन एक्सीडेंट, उस कार दुर्घटना के बाद, in which she had been seriously injured 8 months earlier, 8 महीने पूर्व कार दुर्घटना जिसमें ये बुरी तरह से जख्मी हो गई थी, घायल हो गई थी, उस घटना के बाद आज ये पहली बार लोगों के सामने नृत्य प्रस्तुत करने वाली थी। Had her struggle to dance again been worth it, कह रही है कि हैड हर स्ट्रगल, क्या नृत्य करने की इनकी जो स्ट्रगल है, संघर्ष है ना, वह इनको फिर से ढंग से नृत्य कर पाएंगी, इस चिंता में थी ये। She pulled herself together, बच्चों पुल टुगेदर का मतलब होता है अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना, शांत भाव से आचरण करना। She pulled herself together, इन्होंने अपनी भावनाओं पर नियंत्रण किया। And with quick jingling steps, jingling का मतलब बच्चों वो घुंघरू की आवाज़ जो होती है ना, खनखनाहट जो होती है, उसको जिंगलिंग बोलते हैं। विथ क्विक जिंगलिंग स्टेप्स यानी तेज है ना, घुंघरू के आवाज़ के साथ तेज कदमों से।
Was on the stage, ये रंगमंच पे पहुंचती हैं। कौन बच्चों? सोनल मान सिंह। यानी तेज कदमों से घुंघरू की आवाज़ के साथ ये मंच पे पहुंचती हैं। The spotlights were on her. बच्चों जो स्पॉटलाइट्स देख रहे हैं ना, ये वो प्रकाश रेखा होती है जो सीधे कलाकार पे आ, लगाई जाती है। आसपास अंधेरा होता है और कलाकार ही केवल उस प्रकाश में दिखता है। The spotlights were on her. Spotlights बच्चों सोनल मान सिंह पे किया गया। सी बाउड, इन्होंने अपने सर को झुकाया, हैंड्स फोल्डेड, दोनों हाथों को जोड़ा, एंड बिगेन अ परफॉर्मेंस। बच्चों मंच पे पहुंची, अपना सर झुका करके, हाथ जोड़ करके लोगों का अभिवादन किया, एंड बिगेन अ परफॉर्मेंस, और नृत्य करना शुरू कर दिया कार दुर्घटना के बाद। इन अगस्त 1974, बच्चों अगस्त 1974 की बात है, Sonal Mansingh felt on top of the world. Sonal Mansingh ने महसूस किया कि वे दुनिया में नृत्य के मामले में शीर्ष पर हैं। बच्चों आज 75 में ये मुंबई में नाच रही हैं, बहुत घबराई हुई हैं, लेकिन 74 में ये दुनिया के शीर्ष, दुनिया के शीर्ष नृत्यांगनाओं में से एक थी। Trained at first in Bharatanatyam, बच्चों सबसे पहले भरतनाट्यम में ये प्रशिक्षित हुई थी। She had mastered cult style, पं-, बच्चों पंथ शैली में महारत हासिल की। And then had turn to Odissi, और उसके बाद ओडिसी की ओर इन्होंने रुख किया। Now she was among the country's best classical dancers. बच्चों क्लासिकल डांसर्स का मतलब है शास्त्रीय नर्तकी, यानी आज यानी 1974 में सोनल मान सिंह देश की बेस्ट सर्वश्रेष्ठ शास्त्रीय नर्तकियों में से एक थी। ठीक है। She was in Germany last month, पिछले महीने की बात है, सोनल मान सिंह जर्मनी में थी। कहाँ थी बच्चों? जर्मनी में थी। Teaching a course in Indian classical dance, वहाँ पे इंडियन क्लासिकल डांस में वहाँ के बच्चों को टीच कर रही थी, वहाँ के बच्चों को पढ़ा रही थी। कौन? सोनल मान सिंह। ये जर्मनी की बात है। Late on the evening of twenty fourth, बच्चों 24 तारीख की बात है। कब की बात है बच्चों? 24 तारीख की लेट ऑन द इवनिंग, देर शाम की बात है। She and her fiance, fiance का मतलब होता है बच्चों मंगेतर, सोनल मान सिंह और उनके मंगेतर जिनका नाम है George Lechner, were driving at 110 K P H down a wet lonely road. बच्चों 24 तारीख की बात है, 24 तारीख के देर शाम की बात है। सोनल मान सिंह अपने फियांसी, अपने मंगेतर जॉर्ज लेकनर के साथ गाड़ी में, एक कार में बैठी हुई थी। एंड वेयर ड्राइविंग, और गाड़ी को ये लोग 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से on a wet lonely road, एक गीले और सुनसान सड़क पे ये लोग गाड़ी को 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चला रहे थे।
They suddenly saw a deer, अचानक इन लोगों ने क्या देखा बच्चों? एक डियर को देखा, एक हिरण को देखा। Standing in the middle of the road, अचानक इन लोगों ने सड़क के बीचों बीच एक हिरण को खड़े देखा। Lechner jammed on the brakes, jam का मतलब होता है ब्रेक लगाकर कार को रोकना। Lechner jammed on the brakes, Lechner ने बच्चों जोर से पैर वाले ब्रेक को दबाया। The car slipped, बच्चों गाड़ी फिसल गई। चूंकि गाड़ी की गति 110 किलोमीटर प्रति घंटा थी, सड़क भी बच्चों वेट था, गीला था। लेकनर ने जैसे ही ब्रेक लगाई, the car slipped, गाड़ी फिसल गई। साइडवेज, एक तरफ से गाड़ी फिसल गई। Swung around and turned over, turn over का मतलब पलट गई, और बच्चों गाड़ी झूलते हुए पलट गई। And rested on its roof, और गाड़ी इस प्रकार से पलटी कि इसके व्हील्स ऊपर हो गए और गाड़ी की रूफ नीचे हो गई। गाड़ी बच्चों उस देर शाम को उस भींगी सड़क पे, सड़क के बीचों बीच हिरण आ जाने के कारण ब्रेक लगाया गया और गाड़ी पलट गई और इस प्रकार से पलटी कि व्हील्स ऊपर हो गए और उसका रूफ नीचे हो गया। Lechner trapped between the seat and the wheel, बच्चों लेकनर साहब जो सोनल मान सिंह के मंगेतर थे ना, ट्रैप्ड फंस गए सीट और चक्के के बीच में, सीट और पहिए के बीच में फंस गए। एंड फेंटेड, और वहीं पे बेहोश हो गए। क्या हो गया बच्चों? फेंटेड, वहीं पे बेहोश हो गए। Sonal, are you all right, he mumbled as he regained consciousness. बच्चों कॉन्शसनेस का मतलब होता है चेतना या होश, रिगेन्ड का मतलब फिर से हासिल किया, और मम्बल्ड का मतलब होता है बुदबुदाना या फुसफुसाना। जैसे ही बच्चों लेकनर साहब को होश आया, ही मम्बल्ड, इन्होंने बुदबुदाते हुए कहा, Sonal are you all right, ठीक हो तुम? किसने कहा? लेकनर ने कहा, जैसे ही इनको होश आई। There was no answer, कोई जवाब नहीं मिला। He groped about in the darkness, darkness का मतलब था अंधेरा, और ग्रोप अबाउट का मतलब था टटोल करके ढूंढना। ये अंधेरे में ही टटोलने लगे और सोनल को ढूंढने लगे। There was no one beside him, उनके अगल बगल कोई नहीं था। बच्चों अंधेरे में ही ढूंढ रहे थे, अगल बगल कोई नहीं था। As he struggled to free himself, चूंकि ये बच्चों सीट और व्हील के बीच में ट्रैप हो गए थे, फंस गए थे, इन्होंने अपने आप को फ्री करने के लिए संघर्ष किया। फ्री मतलब मुक्त करने की कोशिश की। एक कार पुल्ड अप, इसी बीच पुल अप का मतलब होता है कार आदि का रुकना। एक और कार पुल्ड अप वहीं पे रुकी। And four men jumped out, और चार व्यक्ति उस गाड़ी से कूद करके निकले। They forced open a door of the car, उन लोगों ने बच्चों फोर्स ओपन मतलब ज़बरदस्ती यानी दरवाजे को तोड़ दिया। उन लोगों ने लेकनर के कार के दरवाजे को तोड़ दिया। एंड ड्रैग्ड लेकनर आउट, और ड्रैग्ड का मतलब घसीटते हुए या खींचते हुए, और लेकनर को उनकी गाड़ी जहां ये फंसे हुए थे ना, खींचते हुए बाहर निकाले। Where is Sonal, he asked, जैसे ही ये बाहर आए इन्होंने कहा वेयर is Sonal, कहाँ है सोनल, कहाँ है सोनल। किसने कहा? लेकनर ने कहा।
Fetching torches from their car. चूंकि अंधेरा था बच्चों, तो जो चार लोग गाड़ी से आए थे ना, अपनी गाड़ी से टॉर्च लेकर के आए। The men began searching for Sonal. उन लोगों ने सोनल को सर्च फॉर ढूंढना शुरू कर दिया। They found her about four metres away. उन लोगों ने सोनल को पाया अबाउट फोर मीटर्स अवे, लगभग चार मीटर दूर उन लोगों ने सोनल को पाया। ऑन the road, सड़क पे पड़ी हुई थी। शी वाज स्टील, वह बिल्कुल शांत थी। स्टील मतलब शांत, वह बिल्कुल शांत थी। आइज क्लोज, उसकी आंखें बंद थी। As if asleep, as if asleep, मानो वह सोई हुई हो। सड़क से, सड़क पर ही बच्चों चार मीटर दूर वह पाई गई, आंखें बंद थी, चेहरे में कोई गति नहीं थी, ऐसा लग रहा था कि गहरी नींद में सोई हुई हो। Lechner was about to pick her up and say, अब लेकनर बच्चों सोनल को उठाने ही वाले थे और कहने ही वाले थे, लेट्स गेट गोइंग, आओ चलते हैं। But, but he hesitated, but she hesitated, she doesn't look quite alive. बच्चों वो ऐसा लग रहा था कि वह जीवित ही ना हो, ऐसा लग रहा था कि उसके शरीर में प्राण ही ना हो। He said to himself, Lechner ने अपने आप से कहा कि मुझे लगा कि वह मर गई, उसके शरीर में जान ही ना हो, आंखें बंद थी, चेहरे में कोई गति नहीं थी। Then sprinkled, sprinkled water on Sonal's face. Sprinkle का मतलब छिड़कना होता है बच्चों। तब उन लोगों ने सोनल के चेहरे पे पानी छिड़का, स्प्रिंकल किया। शी शूक हर हेड, पानी पड़ने पे शी शूक हर हेड, उसने अपने सर को हिलाया। I am cold, मुझे ठंड लग रही है। शी ग्रोन्ड, ग्रोन का मतलब दर्द में कराहते हुए, दर्द में कराहते हुए सोनल ने कहा कि I am cold, मुझे ठंड लग रही है। Please put a shawl on me, अरे मुझे शॉल उड़ा दो। सेइंग दिस शी फेंटेड, इतना कहते हुए सोनल फिर से बेहोश हो गई। बच्चों पान छिड़कने पे सोनल को होश आई तो उन्होंने कहा कि I am cold, मुझे ठंडी लग रही है। Please put a shawl on me, अरे मुझे शॉल उड़ा दो। सेइंग दिस, इतना कहते हुए शी फेंटेड, वह फिर से मूर्छित हो गई। एट दैट मोमेंट, उसी पल ए पुलिस कार अराइव्ड, उसी पल उस घटना स्थल पे एक पुलिस की कार आ पड़ी, पुलिस आ पहुंची। And soon an ambulance was called, और शीघ्र ही एक एम्बुलेंस भी वहां पे बुलाया गया। The ambulance man lifted Sonal carefully, ambulance वालों ने लिफ्ट किया सोनल को, उठाया केयरफुली, सावधानी से, ऑन टू ए स्ट्रेचर, और स्ट्रेचर पे रख दिया। And rushed her to the municipal hospital, और रश्ड हर मतलब बहुत तेजी से सोनल को म्यूनिसिपल हॉस्पिटल में लेकर के गए। In the emergency room, municipal hospital के इमरजेंसी रूम में she was given injections to ease the pain. Ease का मतलब होता है कम करना, दर्द को कम करने, क्योंकि दर्द से करा रही थी ना, तो दर्द को कम करने के लिए इमरजेंसी रूप में सोनल मानसिंह को तुरंत इंजेक्शन दिया गया।
इंजेक्शन दिया गया। And then hurried to the x-ray room, और तब तेज़ी से एक्सरे कराने के लिए उनको एक्सरे रूम में लेकर के जाया गया। The x ray showed, जब एक्सरे हुआ तो एक्सरे शोड यानी एक्सरे में पता चला कि Sonal had been badly injured, कि सोनल बुरी तरह से घायल हो चुकी थी, जख्मी हो चुकी थी। And had many broken bones, और उनकी कई हड्डियां बच्चों टूट चुकी थी। एक्सरे से पता चला कि सोनल मानसिंह बुरी तरह से घायल हो चुकी थी और उनकी कई हड्डियां टूट चुकी थीं। हर ट्वेल्थ वर्टेब्रा, जो वर्टेब्रा देख रहे हैं ना, ये रीढ़ की हड्डी का एक अंश होता है बच्चों। इनके ट्वेल्थ वर्टेब्रा, फोर रिब्स, चार पसलियां एंड एक कॉल बोन। ये जो कॉल बोन देख रहे हैं ना, कंधे से छाती की हड्डियों को जोड़ने वाली हड्डी होती है, तो ये कॉल बोन वेयर फ्रैक्चर्ड। बच्चों ट्वेल्थ वर्टेब्रा, चार पसलियां और वो कॉल बोन फ्रैक्चर टूट चुकी थी। लकीली, लेकिन भगवान की इच्छा, her spinal cord had not been damaged in the crash. उस, उस क्रैश में, उस दुर्घटना में बच्चों इनका जो स्पाइनल कॉर्ड था, जो मेरुरज्जु था ना, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। She would better be taken to the university, university surgical clinic at, at Erlangen, the doctor advised Lechner. तो डॉक्टर ने, म्यूनिसिपल हॉस्पिटल के डॉक्टर ने लेकनर को सलाह दिया कि she would be, she would better be taken to the university surgical clinic at Erlangen. अच्छा होगा कि आप सोनल को लेकर के एरलांगन के यूनिवर्सिटी सर्जिकल क्लिनिक में चले जाओ, they have better facility, जो वहाँ पे अच्छी सुविधाएं हैं, वहाँ पे इनका अच्छा इलाज होगा। आप जल्दी से म्यूनिसिपल हॉस्पिटल से ले करके यूनिवर्सिटी सर्जिकल क्लिनिक में लेकर के चले जाओ, डॉक्टरों ने एडवाइस किया लेकनर को। फिर देखिए क्या होता है। एट एरलांगन, बच्चों एरलांगन में the doctors wanted to operate on her at once, तुरंत ही ऑपरेशन करना चाहते थे। ऑपरेट मतलब शल्य क्रिया करना। डॉक्टर एट वंस तुरंत ही सोनल मानसिंह का ऑपरेशन करना चाहते थे। And put Sonal into a cast, और सोनल के शरीर पे प्लास्टर करना चाहते थे। बट दो सेमी कॉन्शस, बच्चों सेमी कॉन्शस का मतलब अर्ध चेतना, यानी न बेहोश की स्थिति में होना और न ही होश की स्थिति में होना, इन दोनों स्थितियों के बीच में होना। But though semi conscious Sonal shook her head, बच्चों सोनल जो थी ना अर्ध अचेत अवस्था में थी, सूक हर हेड, उन्होंने अपने सर को सूक किया, हिलाया, saying no to an operation, no operation please until it necessary, Lechner told them. Lechner ने डॉक्टर से कहा कि सोनल सेमी कॉन्शस है, अर्ध चेतना में है, और ये कह रही है कि जब तक unless it is really necessary, जब तक सचमुच में ऑपरेशन जरूरी ना हो तब तक ऑपरेशन नहीं किया जाए, लेकनर ने डॉक्टर से कहा।
टू डेज लेटर, दो दिन बाद, Sonal was out of danger. Out of danger का मतलब खतरे से बाहर। दो दिन बाद सोनल मान सिंह खतरे से बाहर थी। And she was put in a cast, और बच्चों इनके शरीर पे प्लास्टर कर दिया गया। This cast covered her from neck to hip. Hip मतलब कुल्हा होता है बच्चों, वह जो प्लास्टर हुआ था ना, नेक से, गर्दन से लेकर के इनके कुल्हे तक हुआ था। एंड वेड फोर किलोज, और उस प्लास्टर की वजन चार किलो की थी। देखो चार किलो का प्लास्टर लगाया गया, कहाँ से कहाँ तक, गर्दन से लेकर के कुल्हे तक। अब आगे क्या होता है, कब इनका प्लास्टर काटा जाता है, ये कैसे अभ्यास करती हैं, ये कैसे नृत्य कर पाती हैं, ये कैसे अपने भावनाओं पे काबू कर पाती हैं, ये सब हम बच्चों I am going to dance again नामक चैप्टर की दूसरी वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।